नरम नरम रसीले malpua किसे पसंद नहीं आते हैं, और अगर ये फटाफट बन जाए वो भी बिना मावा और सूजी के, तो फिर ये कौन बनाना नहीं चाहेगा। Hello friends, welcome to Akanksha kitchen stories. और आज की हमारी रेसिपी है इंस्टेंट malpua. तो आइए देखते हैं क्या है इसके Ingredients. ये देखिए, यहाँ मैंने एक मेजरिंग कप लिया है। इसी कप से हम सारे मेजरमेंट करेंगे। यहाँ मैंने एक कप पूरा फुल इससे भरकर Maida लिया है, Refined flour. अब इसी कप से हमने three by fourth of cup milk powder लिया है। Milk powder ईज़िली आपको मार्केट में मिल जाएगा। इसी कप से एक कप फुल हमने आटा लिया गेहूं का, और इसी कप से हमने two by three of cup पिसी हुई चीनी ली है। एक चम्मच sauf, Fennel seeds, ये छोटे या बड़े जो भी आपको साइज़ में मिलते हैं आप ले सकते हैं इसे। बेसिकली malpua जब हम खाते हैं उसमें sauf का जो स्वाद आता है, उसकी क्रंचनेस आती है, तो बड़ा टेस्टी लगता है। तो आप sauf ज़रूर डालिए। अब ये सारे जो पाउडर्ड Ingredients हैं इन्हें हम एक मिक्स दे देंगे, क्योंकि अभी हम इनका एक बैटर बनाएंगे, एक इसका एक लिक्विड बैटर बनाएंगे, तो कोई लम्ब्स नहीं पड़ने चाहिए। और अब इसमें जाएगा pinch of baking powder, ताकि वो थोड़ा राइज़ हो जाए जब हम इसे बनाएं तो। बस इनमें यही सारी चीज़ें जाएंगी। अच्छा, एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है दोस्तों कि मेजरिंग कप आप चाहे कोई भी इस्तेमाल करें, चाहे आप नॉर्मल घर में कोई जो कप यूज़ करते हैं, कटोरी यूज़ करते हैं, वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बस कोशिश ये करिए कि हमेशा मेजरिंग कप एक ही रखिए, उसी से ही आप जो भी चीज़ें मेजर कर रहे हैं उससे आपको आइडिया लगेगा कि हाँ मुझे इतनी चीज़ें ही यूज़ करनी है। अलग-अलग कप यूज़ ना करें। अब देखिए यहाँ पे मैंने luke warm normal room room temperature पर ये दूध था, हल्का सा गर्म, ये मैंने इसमें डाल के इसका बैटर बनाया है। यहाँ मैंने एक ग्लास दूध लिया है प्रॉपर, लेकिन आपको बैटर देखिए इस तरह की थिकनेस का चाहिए, रनिंग बैटर, बहुत अधिक पतला नहीं है ये, लेकिन हाँ बहुत अधिक गाढ़ा भी नहीं है। और इस तरह बैटर बना के हमें 10 मिनट के लिए इसे छोड़ना है। अब इसकी चाशनी बनेगी। चाशनी के लिए हमारे पास इसी कप से मैंने देखिए एक कप शुगर और इतनी ही ए, इसी कप से एक कप पानी डालकर हम इसकी चाशनी बनाएंगे। चाशनी बिना किसी तार की बननी है, बस उसमें जो एक जो लिसलिसापन सा आ जाता है चाशनी में, मतलब जब ये चीनी घुल जाए आप यूँ कहिए, और एक मिनट का बॉयल दीजिए, बस हमें इतनी ही पकानी है चाशनी। इसमें कोई एक तार या दो तार हमें नहीं करना है। इसकी हम चाशनी बना लेंगे इस तरीके से।
एक मिनट के लिए मैंने इसे उबाला और फिर आप गैस को ऑफ़ कर दीजिए और इसे ढक दीजिए ताकि ये नॉर्मल टेम्परेचर पे आ जाए। अब हम चलते हैं जो हमने बैटर तैयार किया था। देखिए, जब आप 10 मिनट के लिए अपने बैटर को छोड़ देंगे तो उसे फिर से चेक करिए। देखिए, मैंने चेक किया तो ये थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है। तो जब भी इस तरह से गाढ़ा हो जाए, अगर रखने के बाद आपको लगता है गाढ़ा हो गया, तो आप एक से दो चम्मच Milk और मिला सकते हैं दूध। इसमें प्रॉपर मैं नहीं कहूँगी कि मैंने एक ग्लास दूध पूरा पूरा डाला है। आपने जितना भी अपना पाउडर्ड Ingredients लिया है उसके हिसाब से ही आप इसमें दूध डालें। यहाँ मैंने जो एक बड़ा ग्लास फुल दूध लिया था उसमें मेरा वन थर्ड ऑफ ग्लास दूध बच गया था। तो आपको बैटर इस तरह से रखना है, रनिंग बैटर, आपको केवल ये ध्यान रखना है। अब एक कढ़ाई में आप Cooking Oil डालिए और इसे मीडियम हॉट करिए। इस तरह से आप बैटर को हल्का सा पोर करके चेक कर सकते हैं इसकी हॉटनेस। गैस को हमेशा लो टू मीडियम फ्लेम ही रखना है। और एक इंपॉर्टेंट टिप ये है कि तेल आप बहुत ज़्यादा ना भरें। और इस तरीके से एक कलछली की मदद से आप इसे पोर कर दीजिए और धीरे-धीरे लो फ्लेम पर ही इसे अच्छे से नीचे सिकने दीजिए। इसे तुरंत टच नहीं करना है। आप फिर किसी फोक की सहायता से या इस तरह से किसी टूथपिक की सहायता से इसमें इस तरीके से आप ऐसे होल छोटे-छोटे कर सकते हैं। इससे ये बहुत ज़्यादा राइज नहीं होगा और धीरे-धीरे आराम से लो फ्लेम पर सिकता रहेगा। हमें इसे दोनों साइड से धीरे-धीरे पलट के हल्का ब्राउन होने तक सिकना है ताकि वो अंदर से भी कच्चा ना रहे, क्योंकि इसमें Maida भी है। इस तरह से देखिए, हमें दोनों तरफ से इसे पलटते हुए सेकना, सेकना है। अगर आप बड़ी कढ़ाई यूज़ कर रहे हैं या बड़ा पैन यूज़ कर रहे हैं तो आप दो से तीन malpua भी एक साथ पोर करके सेक सकते हैं। इस तरह से देखिए, जब पुआ हो जाएगा तो आप इसे तेल को स्क्वीज़ आउट कर लीजिए और फिर इन्हें निकाल दीजिए। इधर जो हमने शुगर syrup चाशनी तैयार की थी, ये वार्म होनी चाहिए, बिल्कुल ठंडी नहीं होनी चाहिए। और जो हमने देखिए सारे malpua तैयार कर लिए हैं, अब इन्हें हम इसमें डिप कर देंगे और कम से कम पंद्रह मिनट के लिए इन्हें छोड़ देना है। और फिर जब आप इसे सर्व करें तो आप ऊपर से शुगर syrup या चाशनी डाल सकते हैं, ये ऑप्शनल है। और इसे गार्निश करिए बादाम पिस्ता के साथ।
तो तैयार है दोस्तों इंस्टेंट malpua. ये फटाफट से यूं ही बन जाता है। आप इसे बनाइए, ट्राई करिए। फेस्टिवल का सीज़न शुरू हो चुका है दोस्तों, holi आने वाली है और बहुत सारे त्यौहार आने वाले हैं। आप ये malpua ज़रूर बनाइए, इसमें कोई झंझट नहीं है, फटाफट से बन जाती है और खाने में बहुत ही टेस्टी होती है, बिल्कुल नरम नरम और बहुत ही रसीली।
आप मुझे बताइए कमेंट करके आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी और हाँ please like, share and subscribe my channel Akanksha kitchen stories. मैं फिर मिलूँगी एक नई रेसिपी के साथ, तब तक टेक केयर।